आज हम स्टार्ट करेंगे partnership accounts पर्टनर्शिप अकउंट एकदम basic से पढ़ाऊंगा starting से पढ़ाऊंगा और और यह अश्यूम कर रहा हूं कि partnership accounts आपने पहले कभी नहीं पढ़ा है यानि कि एकदम basic से एकदम starting से पढ़ाऊंगा आपको करना क्या है अगर यह आपकी copy है और यह पेज़ नमबर वन और यह पेज़ नमबर टू है तो आप ऐसे अपनी कोभी में 10 पेज़ छोड़ देंगे उन 10 पेज़ पर आपको पूरा पर कोशन करेंगे तो यह चैप्टर आउटलाइन आप जो स्टार्टिंग में 10 पेज़ छोड़ वहीं लिख लेना सबसे पहले हम पढ़ेंगे आझ हमारे लेक्ट्र रहने वाला है 성ार के पीसम्यल है उसके बाद कर लेंगे इसके बाद एक उसके बाद से अट उसकी से बद एक विजिशन औरdoc जैंड से यह आपको बताऊंगा साथ में बस यही चैप्टर के नदर करने बहुत ज्यादा इजी है अगर आपको यह चैप्टर पहले का भी हाड लगता था तो मैं पूरी कोशिश करूँ कि अब यह चैप्टर आपको हाड ना लगे तो आज के हमारी क्लास रहने वाली है डिजॉलूशन के ऊपर डिजॉलूशन ऑफ पार्टनर्शिफ वर्म पार्टनर्शिफ वर्म आपको पता है क्या होती है एक से ज्यादा लोग मिलके जब विजनेस से लाते हैं उसको पार्टनर्शिफ वर्म कहते हैं डिजॉलूशन और एक किणाम है यह दो पाइटनर ने मिल बिजनस चला रहे हैं इन दोनों ने मिलके बिजनस चलाया और बिजनस के अंदर बहुत ही ज्यादा पैसा कमाया यह देखिए बना देता हूं में यह आपर बोरा भर गया पैसा कमाते कमाते लेकिन वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता इन्होंने बहुत बोरा भरके पैसा कमाया लेकिन अब इनका यह जो बोरा है यह खाली होने ही वाला है और यह हो गया मतलब अच्छा खासा बिजनस चलते चलते इनको अचानक से पैसे की कमी पढ़ने लगी यानि कि प्रॉफिट इनको कमा आने लगा और इनके बिजनस में बहुत ज्यादा टैंशन क्रियेट हो गई यह देखिए यह कैसे सरपकड़के बैठा है एक समय ऐसा था कि यह कितने है डिजॉलूशन और पार्टनर्शिफ फर्म्स डिजॉलूशन मतलब बिजनस का कोई बिजनस के अंदर कोई भी कारण हो सकता है कि जिसके वज़े से हमको बिजनस बंद करना पड़ा है इसका मतलब डिजॉलूशन का मतलब पार्टनर्शिफ फर्म है और उसका बिजनस क् स्टाइल मार के कैसे बैठ आप लोग है सब्सक्राइब हमको डिसुलूशन आ गया है हम को पतना चल गया कि दिशुलूशन क्यों होता है इसलिए सब्सक्राइब कि मारं के बैठे हैं अरे रुखो रुखो अभी तो तुमको सिर्म एके अग्जांपल दिया है यह बहुत बुराने और नहीं नहीं सबसे एग्जाम्पल होता है यहां सबसे यह नहीं होता है सबसे इस फर्म को डिजॉब होने कई वह कौन से मैं यहां पर लिखवा देता हूं कई हो सकते हैं सबसे पहले इग्री तुम यह ति से पेपर में नहीं भालों द्योट सबस्क्राइब को क्यों होती है सबसे पहले देन के परणब्सब्स along fingers इश二जबंस अब हमको बिजनसों कर दो जाया उसके बदा नबर इन स्ल!" आगे आएगीं आपको आगे पढ़ाूंगा है इन लेगल बीजिनस फॉर फॉर है पार्टनर्स एगरी टू डिजॉल भी आपको पड़के ही पज़र चल रहा है कि इनका नाम जननी की ज़रोध हमको नहीं है वैस्टी तीन पार्टनर है तीनों मिलके एक पार्टनर्शिप फर्म चला रहे हैं यहां पर बन गई पार्टनर्शिप एडविल का क्या मतलब होता है यह जो तीन पार्टनर है इन तीनों में से कोई भी एक पार्टनर बना सकता है नोटिस और यह नोटिस वह दे सकता है पार्टनर्शिप को यह नोटिस यह देगा किसको पार्टनर्शिप फर्म को या फिर यह नोटिस दे सकता मुझे लगता है कि फर्म को डिजॉल्व करना चाहिए तो उस टैम पर हमको पार्टनर्शिप का डिजॉलूशन करना पड़ेगा तो यह पार्टनर्शिप आपको करनी पड़ जाए और यह कि यह क्या सोच रहे हो हूं सर्क्राइब क्या होता है यह को पतर चल गया डिसोलूशन क्यों होता है यह भी पतर चलिया लेकिन अभी तक यह नहीं पतर चलो यह कि हमको करना क्या है जो आपको करना है ना वह तो हमेशा एक एक काम करते हैं लोग जो हमको करना है वो है पाटनेशिफ फर्म डिजॉल्व हो जाएगी क्यों होएगी यह मैं आपको बता दिया थ्योरी है पेपर में नहीं आता पेपर में वही आएगा जो काम हमको करना है और वह काम हमको करनी है डिजूलुशन की करेंगे यही मैं आपको आज सिखाने वाला हूं आज की क्लास जब तक पूरी होगी उसके बाद कर सकेंगे उसको कंप्लीट कर सकेंगे वह भी ठीक तो ध्यान से समझना डिजूलुशन का डिजूलुशन की अकाउंटिंग कैसे करते हैं कि यह एक बिता है है यह बना रहा हों रहं बेलेशृट में एक इसट होते हैं आग को पता है पिते हैं मैंने यह अभिव और प्रोसे सेavorsाट ह्यां यहां अब इसयोलुशन हो घौक बिजिनस बंद आप कोई बिजिनस नहीं होगा तो यह प्लिंट जो ओपन होई पड़ी यह क्या कर रही है इसको क्लोज करो के खरके हम तो बूल पक्रोंप्र ही करने हैं कि अंदर देखिंगे कि हम क्या घर सकते हैं बिजिनस बंद हो गया बैलेंशिट में खिली पर आपको ब अब सवाल करेंगे कैसे करेंगे कैसे जानने से पहले आप से मैं पूछा हूं के लिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर लिख देता हूं कि अब हमको बैलेंशिट क्लोज कर दिया बैलेंशिट कोई अकाउंट नहीं है बैलेंशिट कोई अकाउंट नहीं है इसके अंदर कभी आपने लिखा नहीं देखाऊगा यहां पर आपने कुछ लिखा नहीं देखाऊगा बैलेंशिट के अंदर क्लोज करना है तो वही जगह जहां से बैलेंशिट के अंदर चीज़ें आती हैं उसी जगह जाओ और वहीं से उन चीज़ों कर दो जैसे कि लिए लैजर है किस एसेट का लाज़र हो सकता है तो उस लेजर के अंदर जाके जनल कर दो झारड पर को एक लयाजर को स्काराइब करेंगे अब लेजर को क्लोस करेंगे ठीक बात तो में आती दो लेजर बनाने स्टार्ट करते हैं यह कई सारे बॉक्स के अंदर लिजर हो सकते हैं 006 जेलेजर चुछे बना दिया यह बहुंत के अकांठ अदे हैं में सब्क्राइप गहान देन्स्य का कर्थ निदल का पिन अपको क्लोस करने के लिए हम यह सारे बना यहां पर आपको सिर्फ बनाकर दिखाएं अगर बड़ी परटनर्शिप फिर्म हुई तो यह लेजर सो से भी ज्यादा क्रॉस कर सकते हैं अब सब्सक्राइब को सारे बनाने पड़ेंगे मतलब हंड्रेड लेजर आ गया तो क्या हंड्रेड लेजर बनाने पड़ेंगे अजे यह सर पकर के मत बैठो ऐसे आश्चारे चकित ना हो ऐसे और सो बनाना जी क्या समझदारी के बात होगी अरे बिजनस तो बन दी हो रहा है फिर क्या इस आप कर रहे हो बैलेंश करना है और उसके लिए इतना जंजट यह लेजर सब्सक्राइब रहे हैं सबको क्लोस कर रहे हैं तो इन सारे लेजर अकाउंट की जगा आप सिर्फ एक जगला क्लोज मत करो सबका एक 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 मांद दो जिसका नाम है रिलाइजेशन अकाउंट करदे बあー क Studi होता है कि यहां पर एक स्केरें शयोट की लेकर घे जो महापुरुष फोटों के अंदर isn't रहा है यही है हमारे रियलाइजशन अकोंट इन जो काम अपनी पूरी जिंधिकें में करा है पूरी जिन्दिगी में मतलब गोल माल वाली जिन्दिगी में वसूली वही रियलाइजेशन अकाउंट हमारा करता है सर्वसूली मतलब क्या मतलब कि जितने भी लोगों से पैसा लेना है उन से पैसा हमारी खत्म एगर और डेसेशन अकाउंट एक डेफिनीशन यह होती आपको डेफिनीशन नहीं लिखने मैं को सिर्फ समझा रहा हूं झाले जाओंगा उसके बाद चलेंगे आपको लिखना भी तक कुछ नहीं आप समझते रहो तो यह रिलाज़ेशन अकाउंट की मैंने डैफिनेशन यहां पर लिखती है डैफिनेशन एक बर आपको पढ़के समझा देता हूं कि यह क्या रहा है रहा है इस अकाउंट को हम इसलिए बनाते हैं कितना प्रॉफिट्र होता है कैसे होता है अब भी केसे और चोड़के जितने भी सटो चौड़के उसको dar सब्सक्राइब करेंगों अपने पाइस करेंगे आपको समझा रहा हूं किया चीज है और इसके बाद कहता है कि सब्सक्राइब करने का सवाल होता ही नहीं क्योंकि पार्टनरी बंद कर रहा है तो रिलाइज़ेशन अकाउंट आया था इसका परपस क्या था जिए जो आप सर पर हाथ रखके बैठे हैं और यह आपका आश्चार चाहरा इनको ठीक करना रिलाइज़ेशन अकाउंट का शर किया मतलब मतलब सिंपल यह इसलिया था कि डिशुलुशन तो आप कर रहे हो बिजनेस बंद हो फिर भी इतनी जंजट क्यों कर रहे हो एक बनाओ रिलाइज़ेशन अकॉन यानिकि सब चीज़ को इसने आकर से निके जिए आपके कर दिया इस सबको कर दिया सिंपल तोg सफिर माँंदा को हम करते रहेंगे इस के लिए हैस्ऐ ये इस डैफिटन के अंदर केश इकाउंट और चैपिटल अकौंट को इसने ट्रांसफर करने से बना करा है तो इसके कर दिया लेकिन अब हम सब्सक्रामेंगे क्या तो क्लोज हो जाएगे लेकिन क्या करेंगे हम इसको क्लोज कैसे करेंगे अरे भाई जब रिलाइजर बना रहे थे पहले तो बनाने पड़ते अब यह दो बना लेना के साथ तो इस बैलेंशीट में जो एसेट्स और लाइबलिटी है उसको रिलाइज़ेशन अकाउंट यहां पर मैं दिख देता हूं अभी आपको नोड करने की ज़रूद नहीं है मैं आपको सब कुछ लिखवाने वाला हूं और लाइबलिटी को ट्रांफर करेंगे तो यहां पर लिख देता हूं और एक बात ध्यान रखना कैश और कैपिल अकाउंट बनाना मत बूलना तो रिलाइज़ेशन अकाउंट को बता दिया इसके अंदर क्या करना है कैश अलग और इसके लाव जो भी करना होता है और अब इसको को अंदर हम अपले करेंगे यह कोशन है कोशन तो देखने में छोटर से लग रहा है वैसे यह कोशन जो है जो मैं आपको करवा रहा हूं यह कोशन 15-20 में कंप्लेट हो जाता है लेकिन हम इसको करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगाने वाले हैं क्यों क्योंकि जो पूरा पार्णर्शिप का चैप्टर है यह सिर्फ रिलाज़ेशन अकाउंट के उपर ही बेस है मैं आपको स्टार्डिंग में छे पॉइंट के अंदर पीस इसलिए बच्चों को इसाप्टर हाट लगता है नॉर्मल होता है चैप्टर की फॉस्ट क्लाश होती है हमारी बहुत ज़्यादा होती है पूरा हो जाता है तो यह आपको बहुत धीरे धीरे और बहुत अच्छे तरीके से समझाँगा आपको प्रोसाज में आजाएगा और अगर जब आप यह कोशन कर लेंगे तो इसके बाद के ंदर कोई सा भी कोशन आजाए अप उसको को कर सकेंगे कंगे तो यह बिशकर शाय قब कर सकेंगे लिए आगया निका देख यह Ama i person हो गया तो आपको मिल जाएंगे उसमें से पांच मार्क्स और बीस नंबर का कोशन आगया तो आपको मिल जाएंगे उसमें से दस मार्क्स और हाँ पीश मिल इसके अंदर रिलाज़ेशन अगाउंट नहीं बनाना होता यानिकी सिर्फ इस कोशन के उपर आपका 90 परसेंट चैप्टर बेस्ट है सिर्फ रिलाज़ेश कोशन क्या है पीक्यू और पार्टनर शेरिंग प्रॉफिट और लॉस इंदर रिशो तो इस तो वन अगर आपको ऐसे कोशन पढ़ने में दिक्क्त होती है तो आप वीडियो को पॉस्ट करें को पढ़ें मैं आपको साथ-साथ पढ़वा रहा हूं और उसके बाद ही मैं को कोशन करवाऊंगा तो पीक्यू और पार्टनर है शेरिंग प्रॉफिट और लॉस इंदा रिशो तो इस तो वन देर बैलेंशीट आइस तर्डिफर्स मार्च टू जीरो एक्सवन इसको सबसे पहले काट के आप 2020 कर लिए पेपर में करेंट या कोशन आएगा इसको अभी स कोशन अपने बुक में चाहिए तो आप कर सकते हैं तो नीचे एक बैलेंशीट दी है और यही वह बैलेंशीट है जो हमको क्लोज करनी है कैसे करते हैं रियलाजरेशन अकॉंट बनाकर तो सबसे पहले हैं एक रियलाजरेशन आकॉंट के फॉर्माट में बना देता हूं इसके रावब कभी कोई एक्स्टव आएका तो उससी टाम कोशन में कर लेंगे इस कोशन गंदा सिर्फ तीन अकाउंट रियलाइज़ेशन अकाउंट जो मैंने आपको फॉर्मेट खिचवा दिया इसके पार्टनर्स एकाउंट और कैश जैसे मैं कोशन कर रहा हूं आपको वह वैसे करना है अगर आप इस चैप्टर को असान रखना चाहते हैं तो और सर आप कौन से रहे से स्पैशल तरीका लगा रहे हो इस पैशल तरीका कुछ नहीं है आपको तीन एक साथ बना दें रियलाइज़ेशन अकाउंट ने बना दिया पार्टनर्स का एपल अकाउंट जल्दी से बना देता हूं इसका लैजर मैंने बताया यह तो यहां पर लि अब प्लांटेंड मशिनरी का बैलेंस है वन लेक टाउजन तो अब जो मैं इतनी दिर से लैजर लैजर चिला रहाता है यह बनाते है वो बनाते जो इतलब मिलम्दी में आपको सुना रहा था यह मैं आपको करके दिखाता हूं कि क्या चीज़ में कहरता आप से यह मशिनरी का अकाउंट जो बना रहा हूं यह 31 मार्स 2019 जो इयर एंड है उसका बना रहा हूं मतलब सब्सक्राइब 2019 से यह शुरू हो रहा है और 31 मार्स 2020 पे खतम हो रहा है मैंने अस्यूम कर लिया कि इसको ओपनिंग बैलेंस था पचास हजार और फूरे सार में इसको खरीद अजब तो मैंने अस्यूम कर लिया कि जब इस्टार यह स्टार्ट हुआ था तो इसका बैलेंस था वह फिट्टी था था और यह के स्टार्टिंग में इन्होंने असी हजार की और खरी लिए इसके अंदर तो कोई दिक्कत नहीं है मैंने कर लिया कि पचाहसार का स्टार्टिंग में था और असी हजार की और प्लांट इन्होंने पूरे सार में खरी दी और यह मैं कब कि बात कर रहा हूं पूरे साल इसके उपर डेप्रेशिशन लगें बारह हजार का और इसका क्लोजिंग बैलेंस जो था वह एक लाख आट हजार वन लेक्ट यह किस देट का बैलेंस है यह वह बैलेंस है जो आपको बैलेंस के अंदर दिख रहा है ठीक है यहां तक तो समझ में आ गया मैंने एक एक्जामपल लिया है जो कोशन के अंदर मैंने यह कर रहा है ट्वैल ताउजन की डेपरिसेशन लगी यह भी मैंने एल्जिम कर रहा है जो आपके कोशन के बैलेंस शीट के अंदर दिख रहा है इसका अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी कोई सब एक्जामपल मैं से ले सकते हैं आप और यह जो बैलेंस है यह बैलेंस हमारा आया है तर्टी फस्मार्ट टूज़ेंट वेंट्टी को जो यह बैलेंस के डाउन जो है अब इसको प्राट डॉट डाउन करेंगे यह नेक्स यह में तो आज अगर तू बैलेंस ब्रॉट शीट में जा रहा है आपका जी जो तर्टीफर्स मार्च टूदाइड इस पर आपको यह दिख रहा है यह जाएगा ट्राइल बैलेंस में चला गए चला जाएगा ट्राइल बैलेंस के अंदर और प्रॉफिट लॉस अठाउंट से चला जाएगा पैलेंस के अंदर यहीं वह बैलेंस जो आपको कोश्चन दिख रही है यानि कि अगर मैं इंडिरेक्ट लिकाँ अगर ना कहूं कि जो वन लैट ताउजन यह इन डिरे होता हुआ है मिलता हुआ आ आया है और यहांच को तो यहीं है did ball फोन को क्लोस करना और चakesक कशने कि पीछे जाएंट जाएंगे लैजरलेंट लैजर से क्लोस कर देंगे तो बैलन यह जो है करना है अब यह जो प्लांडेट मशिनरी का अकाउंट है लेजर अकाउंट इसके अंदर जो बैलेंस होता है हम भजपन से पढ़त हुए आ रहे हैं करेंगे तो यह बैलेंस हो जाएगा क्रेडिट और ट्रांसवर क्योंकि कर रहे हैं रियलाजेशन अकाउंट के अंदर तो इसके जनल एंट्री होगे रियलाजेशन अकाउंट डेट टू प्लांडेंड मशिनरी अकाउंट यानिकी इस लेजर को क्लोज करने का कॉंसेट इतना और 10 उल्ष्टपरियों और नहीं है कि अगर हम इसको रिलाजेशन अकाउंट के अंदर ट्रांसवर नहीं करते हुआ है एक से कई तया चैनल तो लिसके यह को श्योई करते हैं तो यहां पर बैंक से यहां पर लिख प्रम कर दियों कि अगर कि हमने इसको रिलाइजिचन एकम अंदर है तो यह जो बैंक में से करे इसको को भी हम ट्रांसफर कर देंगे रिलाज़ेशन अकाउंट के अंदर यानिकि इस ट्रांजेक्शन को ट्रांसफर करने को नहीं कहा रहा हूं अब जब प्लांटेंड मशीनरी बेशा जाएगा क्योंकि प्लांटेंड मशीनरी तो अभी भी है लेकिन उसका लेजर नहीं है अब हो जाएगा तो इसकी सेल होने की एंट्री हम कर देंगे रिलाज़ेशन अकाउंट से यानिकि क्या हो जाएगी बैंक में पैसा आएगा तो प्लांटेंड मशीनरी को क्रेडिट करते लेकिन उसको तो रिलाज़ेशन अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया है तो यह इसक कर देंगे रिलाज़ेशन अकाउंट के अंदर तो इसमें आपको लिखवाई है तो यहां पर से मैंने यहां पर पोस्ट कर दिया तो यह प्लांटेंड मशीनरी का जो बैलेंस था यह तो गया खतम इसके बाद है फिक्स्चर स्टॉक है सब्सक्राइब कर रहा है वैसे ही सा प्रवाद में आया होगा तो इसका आपको पता है कि बागी फिक्चर कभी ऐसे वह इस तो इसके बाद संड्री डेटर लिखता है संड्री डेटर भी ऐसे होंगे और फिर कैसे का तो मलग से बनाए रहे हैं तो इन सब को भी मैं जलतीशी जाकर रिलेशन आकांट के अंदर वह सिंपल ही करेंगे कि अगर यह से ज़्यादा होते तो जल्दी से इसको भी हैं पर ट्रांसर कर देता हूं यह अमौंट में डिख दिता हूं यह अमौंट में बैलेशीट में कोशीर में दिये वहीं से देखके लिका रहा हूं अलग हो अरे इसके मार्केट वैल्यु को तो क्या आप बात बताओ अदर बुक वैल्यु या मार्केट वैल्यू वैल्यू को तो पहुंक पहुत पूजा कि और बना क्यों रहे हैं हम बना इसलिए रहे हैं क्योंकि बैलेंशेट को क्लॉस करना है तो जो पिलन सीट में अंदर लिखें तो मैं जब्स यहां से बैलेंशेट के अंदर से लेख लेख रहा हूं तो यहां पर लिख दिया मैंने टू बैलेंस ब्रॉट डाउन तो यह आप देखें तो यह एसेट हो गई कम्प्लीट अब चलता है लेविटी साइट को पर लेविटी साइट के अंदर पार्टनर है प्यक्यू और इनकी डेर रखिए उसके पाद क्रेटिटर रहे हैं पहले मैं क्या गईता हूं यह प्रेट्टिटर ट्रांसफर हो गया अब यह पार्टनर्स क्याप्टल अगाउंट जो बैलेंस इनका बैलेंस वह बैलेंस हो रहा है यह प्रेट्टल अगाउंट का बैलेंस भी हो चुके हैं बस अब बचा है रिजर्फ फंड रिजर्फ फंड का नाम देखते ही यह कौन रोता हुआ सामने आ गया यह पी इससे मैं पूछ नहीं जा रहा था कि यह क्यों रो रहा है लेकिन फिर मुझे दिग्या क्यूं यह ब इइस कौन है यह यह रहे यह तीनों। पार्ट्न बहुत बुरी तरीका से रो रहे हैं और इनके रोंने का रिजर्फ फंड रिजफ फंड से रोंने का क्या चक्र है इ问题 का मैंस estimates कि यह पार्ट्नर बताते हैं कि एक वक्त था किया अब हुआ बताते हैं कि एक वक्त ता जो मनें एक लाख रुब्री ब्रॉप्स कमाए 근데 प्रॉफिट कमा वह कि क grant कमाया कि विए वम सिर्फ बिस हाजारी घर लेके गए जाने चीशिस वाते हुआ है यक क्यों कि रहा है यह जो तीन रहे हुआ है यह कुछ ल이गल और एक बार ऐसा हुआ कि हमने बिजनेस के अंदर पूरे 30,000 रुपे बिजनेस के अंदर छोड़ दिया क्यों छोड़े ताकि अगर फ्यूचर में कभी बिजनस में दिक्कत हो जाए पार्टनिशिप जो रहे हैं तो यह क्यों रहे हैं इनके कारण क्या है यह एक हैं कि हमने अपना काठ यह ब्ली के शोड़े और अभी यह साट यहाईकिशन आगांट के अंदर ट्रांशिप और हो जाएंगे हमने देखा जैसे इनको रोता हुआ तो हमने इसाब लगा लिए कि इसका कितना नुक्सान हुआ है इनका रेशो है तो साथ हजार को जल्दी से डिवाइड करा इनके रेशो में तो पते चला पी का 24,000 का 24,000 और और का 12,000 का नुक्सान हुआ है कि आप इन रोते हुए चेहरों को देखिए क्या इनके साथ नाइनसाफी नहीं लगती यह देखिए इनके मासूम चेहरे क्या आपको नहीं लगता है इनके साथ नाइनसाफी हुई है यह देखिए सबसे ज्यादा रो रहा है लेकिन सबसे कम नुक्सान इसका हुआ है बारह सा आपको लगता है ना इसाफ नहीं होनी चाहिए तो ये जो साथ हदार है यह हम आपने तो सब्सक्राइब नहीं करेंगे लेकिन यह यह वही पार्टनर का पैसा है जो घर ले जा सकते हैं लेकिन बिजनस में कॉंटिजन सी के रिए रखा है यानि आउट साइड लाइबली नहीं है यह ओनर्स कैपिटल ओनर्स फंड तो यह पार्टनर जो रहे हैं सब्सक्राइब करना है इसको कर देंगे और किसको देना है पार्टनर को तो पार्टनर के अंदर ट्रांसफर यहां पर लिगा पीस कैपिल अकाउंट क्यों कैपिल अकाउंट आर्ट कैपिल अकाउंट यानिकी तो मतलब मतलब पीछे प्राफिट हुआ उन सब तो कोई सब आज के आपको दिखे तो इसको पार्टनर को दे दिना तो रिजर्फ के एंट्रि में जल्दी से पार्टनर के अंदर कर देता हूं और इसका अब और से देखेंगे अगर बैलेंशिप की तरह तो यह बैलेंशिट हो चुगे है खतम इसको पार्टनर के अगरेंशिट करके दिखा दिए था इसको पार्टनर के अंदर तो यह थ्यान रखता है पैले शीट खतम हुई है लेजर्फ थे वह खतब हुए लेकिन अभी भी हमारे पास के अंदर है तो इसके बाद ही नीचे कोशन के अंदर लिखता है कि एट वाज डिसाइड़ टू डिजॉल्व बिजनस अहां डिजॉल्व करेंगा तब हम यह सब बनाएंगे तो डिजॉल्व तो करी गई उसके बाद है फोलेंग आमांट्स अर्ट रियलाइज्ड अमांट अगर आपको यहां पर बनाकर दिखाया तो मैं आपको बताया था कि जब हम इसको करेंगे तो इसकी एंड़ी रियलाइज़ेशन अकाउंट से कर देंगे क्योंकि प्लांटेड मशीनरी का अकाउंट खतम हो चुका है उसको हमने रियलाइज़ेशन अकाउंट के देर ट्रांसफर कर दिया है जब इसको सेल करेंगे तो यह बात तो पक्की है कि कैश आएगा जब मैंने प्लांटेड मशीन आसेट बजा था तो आपको यादका था कि अगर शेहर करें लेकिन को प्लांटांट करेंट से क्लोस करदें मैं से लएक है लेकिन वर्यृट करेंगे ऐसे था इसलिए जरे अटेर बता हो आपको ऑगया होगा तो लिए लेकि माशेयर को आता है is थे हैं तो कह रही और डैबिट करेंगे करेंगेंdefinedwait को क्योंकि हमने रांसफर कर दिया है समझा है वैसे ही यह वे टिस टोऊक सब करने पड़ेगी तो इन सब क्या लग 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 एंट्री करने का कोई ज्यादा फाइदा नहीं है यहां पर मैंने एक बार इंदर सब कर दिखा देता हूं मतलब कैसे मैं कहना चाहरा हूं यह जो प्लांटर मशिन्री वन लेक्ट थाउसंद यह सैल हुई है वन लेक्ट थाउसंद में कोशन में देखके बता रहा हूं और यह फिक्ट्र से एटीन थाउसंद स्टॉक है तो यहां पर मैं कर देता हूं एंट जल्दी से यहां से देख देखके लिख रहा हूं अमाट प्लांटर माशिनरी से लुआ है वन लेक्ट थाउसंद में एंड फिक्ट्र से लुआ है एक एंड फिक्ट्र से लुआ है एक टिनथाउसंद में इस टॉटल नहीं पर बता देता हूं कितना आया है इसको टोटल करते हैं एक एलेक्ट्र फोर फॉर यह आया है तो लेक्ट फॉट्याइट थाउद्ट और यह अमॉंट सीधा कैश अकॉन में जाकर लिख देता हूं दोनों में से एक जगा आपको डीटियल देनी है मेरी कॉमेंट करूंगा कि आप के अंदर देना चाहें तो आपकी मर्जी है अब चलते हैं इस कोशन के अंदर आगे यह जितने भी एसेट हमने सैल करें यह तो हमने लिख दिया अब आगे कोशन चाहिए अलावर डिस्काउंट पर साथ यह क्या चीज़ और भाई आज़े तो बेच दिया है से संटी से पैसे ले लिया इस सब बेश डाला अब जिनके पैसे उधार लिया है उनको वी दो वापस करो तो यह वह क्या रहा है रिक्रेटर को डिसकांट दिया है 5-5 पर सन्ट यानिकी पेमेंट कितनी करनी पड़ेगी परसेंट तो कैश काूंट तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगा तो चैश अकांट हए ही नहीं उसके जगा रिविधेशन अकोण्ट है क्यूंक इसको रियलिजिशन अक्यांट तो अड़ पोस्ट कर रहा हूं यहां पर क्रेडिटर्स मैंने लिखा 48,000 इंटो में 95% क्यों लिखा तो 95% ही पे करना पड़ेगा और यह से मैं कैश अकाउंट में जाके पोस्ट कर रहा हूं और यहां पर लिखे मैंने 45,600 जैसे मैं कोशन कर रहा हूं है मैं कि चोटे कर नहीं जैसे कि नंदर ये को से सारे कर दो तो पहला है आप पता कौन किस पाइगा यह आपको कोशन आप तीन से साथ कोशन कर लो आपको कोशटन के पता चला जाका या दो पेज में वैसे नॉर्मलली एक पेसे के इंदर ज्यादतर कोशन का आ जाता है अब एक पेश का प्रविज्जन और टो के लिए देखे चलेंगे बात कर रहा है जितना भी हमने यह एकसेट्स बेचे हैं यह करेट को पैसा पेकर है। इन सब को बेचने में जो भी खर्च हुआ वो रियर्यसेशन एकस्पेंस जो है वह उसने सारे एकस्पेंस इकटे करके दिया हैं जैसे कि प्रणीन सफर सब्सक्राइब कर अभी पैसे वह इसके पैसे यह वशल कर आभा करके बोलता है कि सब्सक्राइब अंदर तो यहां पर मैंने लिखा आगाउंट फिफ्टीन हंड्रेड देन उसके बाद कोशन के बंदर वापत चलते हैं कहता है देर बाद एन रिकॉर्डड़ एसेट और शिक्स थाउसन कहता है एक अन्रिकॉर्ड़ एसेट था यह क्यों आख जिंदेगे कई प्यासर शेहथ अन्रिकॉर्ड़ एक था पार टालिसोरी में टैसेट मैंपको बता ले यहां क्या मं लेंड़ों चु15 में थन हमेंदेथा इसके बहुत जीसियाद्था वाले इसके अन्दर में जिकॉॉशन बाले हैंम है रहना है उसका यह होता है अई ऐसकी दशलिए और उसका इक होता है वतले कृष्पॉण लेडिट करे बच से शीहाएं बजपन से शीखता रहे हैं एसेरा डेविट法 होता और उसका हली क्रेडिट भी होता है तो नॉर्मली हम क्या करते हैं एंझारे को दिखा तो हम कहते हैं रिकॉर्ड क करते हैं कि को रिकॉर्ड कर सब्सक्ता रिकॉर्ड कर लेंगे लिए और यहां करते e-bayernand कैंने की बात ओर रहा हैं और डाकर न आप इसको नॉर्मिलब बहुतने हैं आ pasture के MARY आएर हैं आप tao आप रेक्टिफिकेशन और करते हुए आ रहे हैं लेकिन जब आप करेंगे अन्रिकॉर्ड यहां पर भी आ सकता है जो बज़ गया तो बज़ गया और लेकिन जैसे ही आप क्रेडिट ढूंडने जाओ गए तो डिसलूशन में आपको इसका क्रेडिट नहीं मिलेगा और लेकिन यह जो क्रेडिट है यह तो आपको एसलिए बज़के को क्यों नहीं होता लेकिन कॉर्सपोर्ड़िग क्रेडिट इसका खद हो चुका है तो आप क्या करेंगे सब्सक्राइब तो डिकांट करेंगे अब क्यूंकि उसके बचाइब अगले ही पल आपको इसको वापस से अकॉंट के दर ट्रांसफर करना पड़ेगा क्योंकि हम कोई लेजर मेंटेंज कर ही नहीं रहे बिजनस बंद हो चुका है उसके सब सारे अकॉंट को क्लोज करके हमने अकॉंट बना दिया है कि अगला है अगले ही पल को कि इसको आपको ट्रांफर करना पड़ेगा अकॉंट के अंदर यानिकि आप एक पल और अगले ही पल जाओं आप देखे तो तोड़ी है हम अपने पर यहां पर चल रही है उसको खतम कर देना आप इसको रिकॉर्ड करना ही नहीं क्योंकि जैसे रिकॉर्ड करोगे वैसे उसको क्लोस करना पड़ जाएगा इससे अच्छा है रिकॉर्ड करो हो इसको करें के यानि की एक पॉइंट जावने से चुरू होती है सब咁 आगे अब यहांसे कंफिजन कैसे जो मैंने को इसकी entry करनी है यानि की recording की entry नहीं करनी लेकिन सेल की entry करनी है कि जब करेंगे तो चाहिए गयोड यह जैसे को लेकर चला गया हो सकते हम इसी इसको बाइश देते तो उसके लिए आपको करने पड़ेगी करेंगे क्या कैश में पैसा आएगा तो कैश डेबिट और अन्रिकॉर्ड एसेट कर देंगे लेकिन इस कोशन के अंदर आगे बोलता है कि यह जो अन्रिकॉर्ड एसेट था इसको क्यों ने टेक आवर कर लिए तो हम जो 4800 रुपए प्यसेट कर लेंगे यानि की क्यों ने अकउंट करेंगे हम वहां पर लिखेंगे क्यों क्यों लेंगे क्यों लेकिण क्यूंक कैपिटल और लेकिनिक अकाउंट अरण पर यहां पर यहां पर देता हूं तो यहां पर दूंगा तूर के अंदर 4800 इसके बाद को में दिख रही है लिए मेरे को बोलता है अब लिए 4200 एक बैलिस तो फे 4200 का एक बिल वो कहता है से लिए वह था जो रिचीब वह है को अब यह अन्रिकॉडड़ेटी की तरह दिख रहा है लेकिन इसने इसको नाम साफ सब लिख के दिया है तो हम इसको अन्रिकॉर्डड़ लाइबली नहीं बोलेंगे इसकी क्या हो जाएगी कैश में पे करेंगे तो क्रेडिट हो जाएगा और क्यूंकि इसके लाव को अकाउंट है नहीं तो अकाउंट के अंदर पोस्ट कर देता हूं ब्रैकेट में डिटेल नहीं पड़ेगी तो मैंने लिख और कैश अकाउंट में जाके पोस्ट करूंगा तो बाइड रियलाइजेशन अकाउंट 4200 अब आप देखे ध्यान से तो यह कोशन हो गया है कंप्लीट आपको पूरा समझ में आ गया होगा लेकिन यह दिक्कत आपको आ रही होगी कि सब्सक्राइब क्लोज कर दी लेकिन यह तीन नए अकाउंट क्यों खोड़ लिए हैं सब्सक्राइब करना था आपने बैलेंश करेंगे और इसकी क्लोजर के साथ-साथ ही हमारा बिजनेस भी क्लोज हो जाएगा को क्लोज करना है पहले इसका टोटल कर लेते हैं क्रेडिट सब्सक्राइब मुझे दिख रहा है 48,000 248,400 and 4800 तो टोटल इसका दिख रहा है 31,200 और डेविट साइब का टोटल तो इसका टोटल आ रहा है 291,300 यह दोनों क्रेडिट साइट और डेविट साइट का टोटल मैंने लिग दिया है आप आपको पता हुए कि टोटल मैंच करता है तो यहां पर मैंने दोन साइट इसका टोटल मैंच करवा दिया 31,200 और बैलेंस के इतना बचा यह भी मैं बैलेंसिंग फिगर बता देता हूं 9,900 अब क्रेड़िट 3,100,200 और डेविट 2,091,300 यह वह हमने लिखा है आपने बच्पन से पढ़ा है कि इंकम जो होती है उसका बैलेंस होता है और हमने तो यह बढ़ा है कि लैपिट होते होता है अब कर रहे हैं कर रहा हैं डेटर से पैसे वसूद कर रहे हैं यानिकी नॉमिनल अकाउंट है इंकम और एक्सपेंस के इसके इसके बाट हो रहे है तो लाइबर टे का चक्कर यहां पर नहीं रहेगा यानिकि जो फ्रेड़िट 3,100 यह हमारी इंकम है और इसके कोनों का वह होगी हमारी इंकम यान्म की उसको हम जानते हैं प्रॉफिट के नाम से प्रॉफिट पर पार्टनर का हग है किस रोच्व में तो इस्टू तो निलेशन इसको हम ट्रांसफर कर देंगे ऑर उस प्रॉफिट को पर उनका है तो यहां पर मैं लिख देता हूं पीस कैपिल अकाउंट क्यूस कैपिल अकाउंट और यह मैं इसको तो इस्टो तो इस्टो बन के अंदर यहां पर लिख देता हूं 39603960 और यह प्रॉफिट के जल्दी से जागे पार्टनर के अंदर ट्रांफर करता हूं यहां पर लिखा मैंने बाइब अकाउंट 396039601980 अब मुझे क्लोस करता है पार्टनर कैपिल अकाउंट और कैश अकाउंट पहले पी का कैपिल अकाउंट क्लोस करते हैं इसके क्रेट साइट का टॉटल आ रहा है यह सब्सक्राइब करना पड़ेगा बचपन से पड़ते हो आ रहे हैं कि बिजनस अलग होता है और पार्टनर्स अलग होता है तो यह वही कॉंसेप्ट आज आपको प्रैक्टिकली दिख रहा है कि बिजनस तो क्लोस हो रहा है तो बिजनस में जो पैसे हैं वो उसके वापस करे जा रहे हैं तो यह वन लैक फॉर्टी सेवन ताउदन नाइन हंड़ेट सिक्टी जो कैश में हमारे बैलेंस होगा उसमें 4800 यह हमसे वसूल कर चुका है बिजनस से वसूल कर चुका है तो अब हम इसको 4800 रुपेस कम देंगे क्योंकि उसका इसने पहले ही ले लिया है तो यहां पर में लिख देता हूं माइनस करके 75,960 में से 4800 माइनस करूंगा तो 71160 1160 इसका पैसा जो है हम इसको कैश में देना पड़ेगा अब आर की बारी कि यह जो आर है इसका टोटल आ रहा है ट्वंटी फॉर थाओजन ट्वाजन बनेने एट जिरो शेटिस जाल नौसटी 37,980 इसका टोटल है और हम जब डैविट साइड में देखेंगे तो इसने कुछ पी व के अंदर भी पोस्ट करना पड़ेगा तो यहां से कैश अकॉंट के अंदर पोस्ट करके दिखा देता हूं यहां पर लिखा मैं रहें तो इसका डैविट और क्रेडिट साट का करेगा कि पार्टन को पे कर दिया जितने भी क्रेटर इसको कुछ पे नहीं करना कि लेना नहीं है बिजनेस हो गया प्लोज तो यह कैश अंदर एक रूपया नहीं बचना चाहिए अब इसका टूटल में करता हूं तो देखते हैं दोनों का मैश करता है या नहीं यह देबिट साइट का टोल आ रहा है 3,8,400 एंड क्रेट साइट का भी आ रहा है 3,400 यानिकि इसका टोल मैच कर रहा है अगर कोशन के अंदर कैश आउन कर आपका मैश नहीं कर रहे या पर पार्टनर का टोटल मैश नहीं करे इसका मतलब आपने कोशन में कोई गलती करिए उस क्लास के अंदर पढ़ा था वह मैं आपको यहां पर नहीं पढ़ाने वाला हूं बस यह मैच करेगा मैं आपको बता दिया तो अभी हमारे कोशन हो गया खतम इस कोशन के बाद मैंने जैसे आपको कहा था कि आप पूरा समझ गए होंगे तो मैं आपको बहुत अच्छे से सम स्क्राइब कर देता हूं कि अब डिसलूशन का हमारा कॉंसेट हो गया खतम डिसलूशन के सिर्फ बुक के अंदर दो ही कोशन है और जो उन दो में से जो सबसे ज़्यादा हाड है वह मैंने आपको क्लास में करवा दिया है एक इलस्टेशन नमबर वन है बुक के अंदर वह इलस्टेशन घर जाके कर लेना तो कोशन है बच्चों को इसमें दिक्कत होती है लेकिन आपको इसमें मैंने साथ-साथ करवाया है तो दिक्कत नहीं लगी होगी तो आप इसको खुद से करें तो यह आप जो मैंने को स्टार्टिंग में 10 पर चुडवाए थे वहां पर यह कॉंसेट नोट कर लें और इसके ब झाल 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 कि नेक्स्ट क्लास में मिलने से पहले मैं आपको बता दूं कि पार्टनर्शिप अकाउंट्स यह फाइनल के अंदर नहीं है यानि कि जितना एक चार्ड़ेंट को पार्टनर्शिप अकाउंट्स आता है उतना ही आप लागे तो इसको बिल्कुल भी हलके में मतले यह ना सूचें के फाइनल के अंदर जाके शीख लेंगे फाइनल के अंदर बिल्कुल मौकर नहीं मिलने वाला जो है वह यहीं इसलिए आपको बहुत अच्छे से बहुत अराम राम से पढ़ाए इसके बाद हम नेक्स लाट में बिलेंगे और नेक्स लाट में स्टार्ट करेंगे इनसल्वेंसी अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कि मिलते हैं नेक्स लेक्चर में थैंक